नमस्कार दोस्तों, आइए एक नजर डालते हैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स के ऊपर। आपने खबरों में सुना ही होगा कैसे यूएस प्रेसिडेंट Donald Trump की Impeachment करी गई आज से कुछ दिन पहले। तो इस Impeachment का मतलब क्या होता है, ये क्यों करी जा रही है और इससे क्या असर पड़ता है यूएस पॉलिटिक्स पर और वर्ल्ड की पॉलिटिक्स पर, आइए देखते हैं आज के इस एक्सप्लेनेटरी वीडियो में।
They don't even have any crime. This is the first impeachment where there's no crime. I say, tell me what I did, please. Well, we don't know. You violated the Constitution.
पहले हमें इनके political system को थोड़ा समझना पड़ेगा। यूएस में दो मेन पॉलिटिकल पार्टीज हैं, एक है Democrats जिनको ब्लू कलर से रिप्रेजेंट किया जाता है और एक है Republicans जिनको रेड कलर से रिप्रेजेंट किया जाता है। 2016 में जो इलेक्शन हुई थी जब Donald Trump प्रेसिडेंट बने थे, Donald Trump रिपब्लिकन पार्टी के कैंडिडेट थे और हिलरी क्लिंटन जो इलेक्शन हारी थी वो डेमोक्रेट पार्टी की थी यहां पर। अब नवंबर 2020 में दोबारा से इलेक्शन होगी, Donald Trump दोबारा से प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं, री इलेक्ट होना चाहते हैं, लेकिन इस बारी Democrats की तरफ से हिलेरी क्लिंटन नहीं लड़ेगी। Democrats पार्टी की तरफ से कौन होगा प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट इस बार ये अभी डिसाइड नहीं हुआ है, क्योंकि इनकी पार्टी के अंदर भी इलेक्शंस होती हैं डिसाइड करने के लिए कि कौन हमारी पार्टी का लीडर होगा जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के लिए फाइट करेगा यहाँ पर। तो ये बेसिकली ऐसा समझ लो जैसे कि कांग्रेस और बीजेपी के अंदर के जो लीडर्स कौन होंगे, पार्टी के लीडर्स कौन बनेंगे, ये भी लोग ही डिसाइड करते हैं अमेरिका में। कुछ पॉलिटिशियंस हैं जिनके बीच में फाइट चल रही है डेमोक्रेट पार्टी का प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बनने के लिए, जैसे कि Joe Biden, Bernie Sanders, Andrew Yang, और इस वक्त एज ऑफ दिसंबर 2019 जो बाइडन सबसे ऊपर चल रहे हैं पोल्स में। तो Donald Trump के कह सकते हो एक तरह से मेन कॉम्पिटिटर हो सकते हैं जो बाइडन प्रेसिडेंट बनने के लिए नवंबर 2020 में। जब ओबामा यूएस के प्रेसिडेंट हुआ करते थे तब जो बाइडन वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट पर भी थे और अब ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन खुद लड़ रहे हैं। जो बाइडन का एक बेटा है हंटर बाइडन। हंटर बाइडन दोस्तों एक बिजनेसमैन है जिसने काफी कंपनीज के साथ डीलिंग करी है। यूक्रेन में एक डील चल रही थी 2014 में और यूक्रेन आपको पता ही होगा रशिया से बॉर्डर करती हुई एक कंट्री है। तो यूनाइटेड किंगडम उस यूक्रेनियन कंपनी को मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस पे इन्वेस्टिगेट कर रहा था। ये थी बैकग्राउंड स्टोरी। अब ये पूरा Impeachment का मसला सिर्फ एक फोन कॉल से रिलेटेड है। यूएसए यूक्रेन को 400 मिलियन फॉरेन एड देने वाला था, नॉर्मली देता है वो, लेकिन ये फॉरेन एड को रुकवा दिया गया आज से कुछ महीने पहले। प्रेसिडेंट Trump ने रुकवा दिया ये कहकर पहले मैं इस चीज को देखूंगा, बाद में ये फॉरेन एड दी जाएगी। जुलाई 2019 में प्रेसिडेंट Trump ने यूक्रेनियन प्रेसिडेंट को एक फोन कॉल करी। उस फोन कॉल पे Donald Trump ने एलिजिडली कहा यूक्रेनियन प्रेसिडेंट को कि अगर तुम्हें फॉरेन एड का पैसा चाहिए तो जो बाइडन के बेटे हंटर बाइडन पे मनी लॉन्ड्रिंग की इन्वेस्टिगेशन करो। Donald Trump ने यह भी कहा कि जब जो बाइडन वाइस प्रेसिडेंट थे ओबामा सरकार के अंदर, तब जो बाइडन ने इस इन्वेस्टिगेशन को रुकवा दिया था होने से, इस मनी लॉन्ड्रिंग इन्वेस्टिगेशन को, अब तुम्हें इन्वेस्टिगेशन पूरी करनी है। तो ये बेसिकली ब्लैकमेल किया जा रहा था देश का पैसा यूज करके। अगर किसी भी तरह की इन्वेस्टिगेशन होती है जो बाइडन के बेटे के ऊपर, तो ऑब्वियस सी बात है कि उसकी इमेज के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ेगा। ये जब 2020 में अगले टाइम इलेक्शन आएगी तो Donald Trump कह पाएंगे कि ये देखो, ये मेरे खिलाफ जो बंदा खड़ा है उसके बेटे पर करप्शन के एलिगेशंस लगे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग की चार्जेस चल रही है, तो इसलिए Donald Trump को एक बेनिफिट मिल जाएगा इलेक्शंस में बेसिकली। तो पूरा का पूरा एलिगेशन ही यही है कि Donald Trump अपने पर्सनल फायदे के लिए देश के पैसे को रुका रहा है, अपने फॉरेन रिलेशंस को खराब करने लग रहा है, ब्लैकमेल करने लग रहा है एक दूसरी कंट्री को, बस अपने इलेक्शन पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए यहां पर। तो जब ये फोन कॉल करी गई थी, Donald Trump ने इस फोन कॉल की ट्रांसक्रिप्ट को क्लासिफाइड फाइल के अंदर डाल दिया था। लेकिन कोई बंदा होगा इनकी एडमिनिस्ट्रेशन में काम करने वाला जिसने देखा कि इस फोन कॉल में क्या-क्या लिखा गया था और ये क्लासिफाइड में डाली गई थी, तो वो विसल ब्लोअर बन गया और उसने लीक कर दी ये चीज मीडिया को, सीआईए को। ये देखो Donald Trump ने ये बात करी थी फोन कॉल पर यूक्रेनियन प्रेसिडेंट के साथ और अब ये चीज छुपाना चाह रहा है यहाँ पर। तो आप ये जो फोटोज देख रहे हो ये ऑफिशियल ट्रांसक्रिप्ट है उस फोन कॉल की जो Trump और यूक्रेनियन प्रेसिडेंट के बीच में हुई थी। उस विसल ब्लोअर की वजह से ये ट्रांसक्रिप्ट अब पब्लिकली दिखा दी गई। इस फोन कॉल के पब्लिक होने के बाद बहुत से पॉलिटिशियन, मीडिया हाउसेज ने कहा ये तो अब्यूज ऑफ पावर है, ये गलत है जो किया जा रहा है, इसके लिए Impeachment होनी चाहिए। और सितंबर 2019 में Impeachment की ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशंस स्टार्ट हो गई।
The actions of the Trump presidency revealed the dishonorable fact of the president's betrayal of his oath of office, betrayal of our national security, and betrayal of the integrity of our elections. Therefore, today, I'm announcing the House of Representatives moving forward with an official impeachment inquiry.
उसके बाद बहुत सी डिस्कशन हुई, पब्लिक हियरिंग्स हुई और फाइनली दिसंबर 2019 में जाकर 18 दिसंबर को जो इनका House of representative है उसने वोट किया कि Trump को इम्पीच किया जाए। अब ये चीज आपको समझनी पड़ेगी, जैसे इंडिया में Lok Sabha है और Rajya Sabha है, ऐसे ही USA में एक House of representatives है और एक Senate है। तो House of representative equivalent to Lok Sabha है जिसे लोअर हाउस कह सकते हो, और जो Senate है जो इक्विवेलेंट टू Rajya Sabha है जिसे अपर हाउस कह सकते हो। इस House of representatives में 235 डेमोक्रेट पार्टी के कैंडिडेट्स हैं और 199 रिपब्लिकन पार्टी के कैंडिडेट्स हैं। तो जब Impeachment के रिगार्डिंग वोटिंग हुई इस हाउस में तो सारे डेमोक्रेट पार्टी के कैंडिडेट्स ने Trump को इम्पीच करने के फेवर में वोट किया और सारे रिपब्लिकन पार्टी के कैंडिडेट्स ने Trump को बचाने के फेवर में वोट किया। लेकिन क्योंकि डेमोक्रेट पार्टी की यहां पर मेजोरिटी थी तो Trump को Impeachment मिल गई इस हाउस में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Trump अब प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे। Impeachment का मतलब है कि Trump के खिलाफ एक ऑफिशियल चार्ज है, एक आरोप लगा है मिसकंडक्ट का, कुछ करप्शन करने का, गलत करने का, अपनी पब्लिक ऑफिशियल पोजीशन पर रहते रहते। अब नेक्स्ट स्टेप है कि Senate में जाकर वोटिंग होगी इसके रिगार्डिंग, लेकिन Senate में टू थर्ड्स मेजोरिटी चाहिए होती है अगर Impeachment करानी है तो। तो House of representatives में तो सिंपल मेजोरिटी से बात बन जाती है, लेकिन यहां पे टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए होगी और ये जनवरी 2020 में ये वोटिंग होगी इसके रिगार्डिंग। लेकिन अगर ये टू थर्ड मेजोरिटी मिल जाती है तब आप कह सकते हो कि Donald Trump को अपनी ऑफिशियली प्रेसिडेंसी पोस्ट छोड़नी पड़ेगी और फिर वो प्रेसिडेंट नहीं रह पाएंगे।
लेकिन ऐसा होना बहुत ही मुश्किल है, इनफैक्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि जो Senate है दोस्तों, इनका अपर हाउस, वहां पर रिपब्लिकन पार्टी के पास ज्यादा कैंडिडेट्स हैं, 53 कैंडिडेट्स हैं as compare to Democrat party के पास सिर्फ 47 कैंडिडेट्स हैं। तो अगर ऐसी वोटिंग कराई जाती है और सारी रिपब्लिकन पार्टी Donald Trump के फेवर में वोट करती है, क्योंकि वो Donald Trump की ही, Donald Trump उन्हीं की पार्टी से ही है यहाँ पर, तो टू थर्ड्स मेजोरिटी मिलना तो बहुत ही मुश्किल है, सिंपल मेजोरिटी भी नहीं मिल पाएगी। टू थर्ड्स मेजोरिटी के लिए 67 वोट चाहिए होंगे।
You are the ones interfering in America's elections. You are the ones subverting America's democracy. We did nothing wrong, nothing whatsoever. This was just an excuse.
तो जब ये impeachment हुई, इसके रिएक्शन में Donald Trump ने कहा, such atrocious lies by the radical left, do nothing Democrats, this is an assault on America and an assault on the Republican Party. और फिर इन्होंने एक ये मीम शेयर किया कि in reality they are not after me, they are after you, I am just in the way. हंसी की बात यह है दोस्तों कि ये जो मीम Donald Trump ने शेयर किया, ये मीम मोदी से कॉपी किया गया था। मोदी सपोर्टर्स इस मीम को यूज करते हैं कि रियलिटी में वो मोदी के पीछे नहीं आ रहे हैं, Trump के पीछे नहीं आ रहे हैं, वो देश की जनता के पीछे आ रहे हैं। तो ये भी आप बड़ी क्लेवरली देखोगे कैसे Donald Trump ने कहा कि वो मेरे पीछे नहीं आ रहे हैं, वो मुझे इंपीच नहीं करना चाहते, वो अमेरिका के ऊपर हमला करना चाह रहे हैं, वो देश के ऊपर हमला है यहाँ पर। तो एक तरह से जो ऑपोजिशन है उसे देशद्रोही का टैग दे दो। ये पॉलिटिक्स है जो यहाँ पर खेली जा रही है और ये आपने देखा होगा इंडिया में भी ऐसी खेली जाती है।
So I said in my letter to Pelosi, by proceeding with your invalid impeachment, you're violating your oath of office. You're breaking your allegiance to the Constitution. You're declaring open war on American democracy.
सब कुछ यहां पर इमेज का सवाल है। डेमोक्रेट पार्टी जानती है कि Trump को टोटल impeachment करना पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा क्योंकि Senate में उनके पास मेजोरिटी नहीं है। लेकिन अगर ये डेमोक्रेट पार्टी एक हाउस में भी impeachment कर देती है Trump की, तो इससे Trump की पब्लिक इमेज पर फर्क पड़ेगा। लोगों के जो न्यूट्रल लोग हैं उनकी आंखों में उन्हें लगेगा कि Trump की क्या इमेज रह गई है, देखो ये उन उन लोगों में से आता है, उन प्रेसिडेंट्स में से आता है जिनको जिनकी impeachment करी जा चुकी है, तो ये करप्ट आदमी होगा बिल्कुल ही। और दूसरी तरफ Trump भी यही करना चाह रहा है। Trump भी दिखाना चाह रहा है कि देखो जो बाइडेन जो कैंडिडेट था वो कितना करप्ट होगा, अगर यूक्रेन में उसके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग एलिगेशन चल रही है तो मेरे ऑपोजिंग वाला कैंडिडेट देखो बड़ा करप्ट आदमी है, तो आप लोग मुझे वोट करना है यहाँ पर। और Trump अब अब जो अब जो हो गया है उसके बाद Trump फिर से यही करने की कोशिश कर रहा है कि देखो ये लोग मुझ पर कितना हमला करना चाह रहे हैं, मैं कितना बड़ा विक्टिम हूं यहाँ पर, मेरे ऊपर हमला हो रहा है, अमेरिका के ऊपर हमला हो रहा है, यानी आपके ऊपर हमला हो रहा है। ये पॉलिटिक्स कितनी असरदार है लोगों के ऊपर, इसका प्रूफ आप देख सकते हो इस चार्ट में।
मई 2019 में जब ये रिपोर्ट पब्लिक कर दी गई थी कि Trump ने एक ऐसी फोन कॉल करी थी, तब 52% लोग आप देख सकते हो फेवर में थे कि Trump की Impeachment नहीं करनी चाहिए और सिर्फ 40% लोग चाहते थे कि Trump की Impeachment करनी चाहिए। लेकिन सितंबर एंड में जब ये अनाउंस किया गया कि Impeachment इंक्वायरी शुरू करी जा रही है, तो लोगों की राय अपने आप चेंज हो गई और आप देख सकते हो कि कैसे 46, 46% लोग हो गए अब सपोर्ट में Trump की Impeachment के और अगेंस्ट Trump की Impeachment के। और जब ये हाउस ने वोट किया Trump को इंपीच करने के बाद, तो आप देखोगे कि कैसे ये नंबर बढ़ गया। अब 47.6% लोग चाहते हैं कि Trump की Impeachment करी जाए और 46.1% सपोर्ट नहीं करते Trump की Impeachment को। तो ये चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है यहां पर देखनी कि जो पॉलिटिक्स यहां पर खेली जा रही है उससे पब्लिक की राय कैसे धीरे धीरे चेंज होती है, जब एक चीज होती है दूसरी चीज होती है, और इवेंचुअली ये सब नवंबर 2020 में जब प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होगी उस पर असर पड़ेगा और कौन प्रेसिडेंट बनता है यहां पर उस पर असर पड़ेगा।
मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।